Channel banking Sarthi. So guys, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 23 March का the vocab show, जिसमें हम कवर करेंगे आज की बहुत ही इंपॉर्टेंट Vocabularies. तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला वर्ड है डॉन्टिंग। डॉन्टिंग क्या होता है? ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है making you feel slightly frightened और worried about your ability to achieve something. यानी कि आपको कुछ ऐसा महसूस कराना जिससे आप डर जाओ और वरी करो अपनी एबिलिटी को लेकर, अपनी क्षमता को लेकर कि आप कोई चीज़ अचीव कर सकते हो। तो इसको हम कहते हैं डॉन्टिंग। ठीक है, या तो आप फ्राइटेंड हो जाओ या आप अपने एबिलिटी को लेकर वरी करो कि आप उस चीज़ को अचीव कर सकते हो या नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसको फील करवाने को हम कहते हैं डॉन्टिंग। Synonyms क्या हो जाएगा? इंटिमिडेटिंग या फॉर्मिडेबल। Antonyms क्या हो जाएगा? इनकरेज। याद करने की ट्रिक देखिए, डांटने वाले आंटी को देखकर बच्चे डॉन्टिंग हो गए, यानी जो आंटी बहुत डांटती हैं उन्हें देख के बच्चे क्या हो जाएंगे? फ्राइटन ही तो हो जाएंगे, वरीड तो हो जाएंगे। तो इस ट्रिक से आपको ये वर्ड याद रहेगी कि डांटने वाले आंटी को देखकर बच्चे क्या हो गए? डॉन्टिंग हो गए। तो बहुत ही ईजी ट्रिक है, इससे आपको ये वर्ड याद रहेगी। अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। Travelling alone around the world is a daunting prospect. अगर हम अकेले हम वर्ल्ड में अकेले ट्रैवल करेंगे तो एक ऐसा कैसा प्रोस्पेक्ट है, ये एक डॉन्टिंग प्रोस्पेक्ट है ना। तो ये वरी करने वाली बात है, थ्रेटन करने वाली बात है। तो यहाँ पर हमने देखा कि इस वर्ड को हम सेंटेंस में किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है रेटिसेंट। रेटिसेंट क्या होता है? ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है not revealing one's thought और फीलिंग रेडली। ये वाला वर्ड मैंने आपको कुछ दिन पहले भी करवाया था और ये वर्ड फिर से आ जाई है एडिटोरियल में। तो रेटिसेंट क्या होता है? वो एक um, किसी पर्सन को क्वालिफाई करने के लिए कहा जाता है, यानी ऐसा पर्सन जो अपने थॉट्स अपनी फीलिंग्स को रिवील नहीं करना चाहता, उसे हम कहते हैं रेटिसेंट। ठीक है, अपने मन में ही रखते हैं, जल्दी रिवील नहीं करते लोगों के सामने। Synonyms क्या हो जाएगा? इनहिबिटेड या डिफिडेंट। Antonyms क्या हो जाएगा? एक्सपेंसिव, ये पी एन वाला है, पी एन वाला नहीं, एक्सपेंसिव या ग्रेलुअस। याद करने की ट्रिक देखिए, वो अपने रीसेंट एक्सीडेंट के बारे में रेटिसेंट है, यानी उसका जो रिसेंट में एक्सीडेंट हुआ है वो इस बारे में किसी को नहीं बताना चाह रहा, उसको रिवील नहीं करना चाह रहा अपना फीलिंग्स और अपने थॉट्स उसको लेकर। तो इस ट्रिक से आपको ये वर्ड याद रहेगी कि रिसेंट एक्सीडेंट के बारे में वो क्या है, रेटिसेंट है। तो यहाँ भी इस दोनों वर्ड के कॉम्बिनेशन से ये वर्ड बना है और ताकि आपको ये याद रखने में हेल्प करे। एग्जाम्पल देखिए, she was extremely reticent about her personal affairs. वो अपनी पर्सनल जो भी बातें थी उसको लेकर वो बहुत ज़्यादा रेटिसेंट थी, यानी वो अपनी पर्सनल बातें को लेकर किसी के सामने कुछ रिवील नहीं करती थी। ठीक, तो यहाँ पर हमने देखा कि इस वर्ड को हम सेंटेंस में किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है ऑडेसियस। ऑडेसियस क्या होता है? ये एक एडजेक्टिव है। आपको याद होगा मैंने कुछ दिन पहले आपको ऑडेसिटी वर्ड कराया था, तो उसी का ये एडजेक्टिव फॉर्म है।
तो वर्ड्स ना रिपीट होते रहते हैं, एडिटोरियल में भी कई बार आपको वर्ड्स रिपीटेड दिखाई देते हैं और इसी तरह से जब वर्ड्स रिपीटेड आते हैं ना आपको चीज़ें याद होती हैं और आप रिकॉल कर पाते हो। चलिए तो इसका मीनिंग देखते हैं, showing a willingness to take risk और ऑफेंड पीपल, यानी कि आपको इच्छा दिखा रहे हो कि रिस्क लेने की इच्छा दिखा रहे हो, या कभी कभार क्या ऐसा भी होता है कि लोगों को ऑफेंड कर रहे हो आप, उनकी बेइज्जती कर रहे हो, उन्हें नीचा दिखा रहे हो, उसे भी हम ऑडेसियस कहते हैं। Synonyms क्या हो जाएगा, डेयरिंग या अनफ्लिंचिंग। Antonyms क्या हो जाएगा, टिमिड या पोलाइट। याद करने की ट्रिक देखिए, ऑडी में स्टंट करने वाला लड़का ओडेसियस है, यानी जो ऑडी में स्टंट जो लड़का कर रहा है वो क्या है, वो रिस्क लेने के लिए तत्पर रहता है, इच्छुक रहता है, डेयरिंग है वो। तो इस ट्रिक से आपको ये वर्ड याद रहेगी। एग्जाम्पल देखिए, she made an audacious decision to quit her job. उसने बहुत ही रिस्क वाला डिसीजन लिया, डेयरिंग वाला डिसीजन लिया अपने जॉब को क्विट करके। तो यहाँ पर हमने देखा कि इस वर्ड को हम सेंटेंस में किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है शन। शन क्या होता है, ये एक वर्ब है जिसका मतलब होता है to avoid और refuse to accept someone और समथिंग, यानी आप किसी भी चीज़ को अवॉइड कर रहे हो, उससे या रेफ्यूज़ कर रहे हो, मना कर रहे हो किसी चीज़ को एक्सेप्ट करने से, किसी पर्सन को या किसी चीज़ को, उसे हम कहते हैं शन करना। Synonyms क्या हो जाएगा, इवेड या एस्यू। Antonyms क्या हो जाएगा, एक्सेप्ट या सीक। याद करने के ट्रिक देखिए, उसने मेरी बात सुने बिना मुझे शन किया, यानी उसने मेरी बात सुनी नहीं और मुझे, मुझे क्या कर दिया, रेफ्यूज़ कर दिया, मुझे अवॉइड करने लगा। ठीक है, तो इस ट्रिक से आपको ये वर्ड याद रहेगी। एग्जाम्पल देखिए, he shuns parties and social events. वो पार्टीज और सोशल इवेंट को शन करता है, यानी कि वो अवॉइड करता है, उसे पार्टीज और सोशल इवेंट में जाना पसंद नहीं, तो इसलिए वो उसे क्या करता है, अवॉइड करता है, टाल देता है। तो यहाँ पे हमने देखा कि इस वर्ड को हम सेंटेंस में किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है लूज आउट। ये एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है be deprived of an opportunity, यानी कोई भी अपॉर्चुनिटी है उससे डिप्राइव होना, वंचित रह जाना, क्या कहलाता है, लूज आउट। Synonyms क्या हो जाएगा, बी डिसएडवांटेजेस या मिस आउट ऑन। याद करने की ट्रिक देखिए, हमें जब तक, हमें तब तक होप रखना चाहिए जब तक अपॉर्चुनिटी लूज आउट ना हो जाए। तो जब तक हमें उम्मीद रखना चाहिए तब तक चीज़ें हमारे हाथ से नहीं निकल जाए, हमें तब तक होप रखना चाहिए जब तक अपॉर्चुनिटी लूज आउट नहीं हो जाए। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, we didn't want to lose out the opportunity. तो यहाँ हमने देखा किस वर्ड को हम सेंटेंस में किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको सारे के सारे वर्ड्स अच्छे लगे होंगे और जितने भी Tricks मैंने बताए हैं आपको इन वर्ड्स को याद रखने में हेल्प कर रहे होंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.